मुंबई के नाला सोपारा और डोंगरी में गिरी इमारत, दो इमारतों के गिरने से मचा हड़कंप।
Prahar Times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. मुंबई में दो अलग अलग जगहों पर इमारत गिरने से हड़कंप मच गया है। मुंबई के नाला सोपारा में एक चार मंजिला इमारत गिरी है, तो वहीं मुंबई के डोंगरी में बुधवार की सुबह अचानक एक सात मंजिला इमारत का पीछे का हिस्सा गिर गया। यह हादसा सरदार वल्लभ भाई पटेल रोड डोंगरी में हुआ है। जानकारी के मुताबिक हादसा सुबह आठ बजे के आसपास हुआ है। बताया जा रहा है कि इमारत का पीछे का हिस्सा गिरा है, इसलिए कोई हताहत नहीं हुआ है। सिर्फ एक महिला की मलबे में दबे होने की खबर सामने आई थी। सूचना मिलते ही दमकल विभाग, बीएमसी के कर्मचारी मौके पर पहुंचकर राहत बचाव कार्य शुरू कर दिया और मलबे में दबी हुई महिला को बाहर निकाला गया है। वहीं दूसरी खबर मुंबई के नाला सोपारा से है, जहां मंगलवार की देर रात में एक चार मंजिला इमारत ताश के पत्तों की तरह गिर गई। इस चार मंजिला इमारत में पांच परिवार के पच्चीस सदस्य रहते थे। खतरनाक हो चुकी इस इमारत को लोगों ने पहले ही खाली कर दिया था, मगर उसके बावजूद इसमें पांच परिवार रहा करते थे। गनीमत रही कि इमारत के दीवारों में दरार पड़ते देख स्थानीय लोगों ने जैसे तैसे इमारत में रहने वाले इन पांच परिवार के पच्चीस सदस्यों को बाहर निकाला। वैसे ही ये इमारत धराशायी हो गई। हालांकि किसी की जान जाने की खबर इस हादसे में नहीं है, मगर सूचना मिलते ही दमकल विभाग और बीएमसी के कर्मचारी मौके पर पहुंच गए और मलबा हटाने का काम जारी है। तो तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.